आजकल कोई भी ऐसा घर नहीं होगा जहाँ कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल ना है, तो ज़रा सा ख्याल कीजिएगा। और ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि कबाड़ से जुगाड़ है, वो तो है ही। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो फिर मैं इस बॉटल को सिर्फ दिखा रही हूँ कि इसी बॉटल को मैंने कट किया हुआ था और उसका एक बचा हुआ पार्ट मैंने यूज़ कर चुकी हूँ और आज एक बचे हुए पार्ट को यूज़ कर रही हूँ। एक दिन काफ़ी सारा पेंट जो ना सूखने की कंडीशन में था, तो मैंने उठाकर बहुत सारे प्लांटर्स, बॉटल्स जो कुछ हाथ में आया उसको ख़त्म कर डाला और पेंट कर कर के छोड़ दिया। इसलिए एक रंग में काफ़ी सारे प्लांटर्स तैयार हो गए थे। तो बेस कलर करने की तो ज़रूरत पड़ी नहीं, ये एक इनेमल कलर था जो कि बॉटल्स पे काफ़ी पक्का रहता है, वाटरिंग वगैरह करने से जल्दी नहीं जाता है। देखिए इसमें यूफोरबिया इनगेंस लगाया है और उसी का ये एक टुकड़ा, ये मैं इसको आज जो यूज़ करूँगी। तो मैं क्यों ये कटिंग की हुई है मालूम है? क्योंकि मैं <laughs> इसको कट करके बनाने जा रही थी। आज मन नहीं हो रहा था वीडियो बनाने का, पर फिर सोचा कि चलिए शेयर कर लेते हैं, अच्छा लगेगा थोड़ा सा। ये अपने कैप की तरफ से रुकेगा तो है नहीं, तो फिर मैं दिखा देती हूँ कि इसको हाथ में लेकर कटिंग कर लीजिए सीज़र की हेल्प से। तो बस मैंने ईयर का थोड़ा सा वो दिया था लुक और इस तरह से मोड़ दिया था पीछे। अब हम इसको निकाल दे रहे हैं। तो बस मैंने बिना ड्रॉ किए ही कटिंग की थी। तो इस तरह से ईयर बस मैंने निकाले और फिर साइड साइड से पीछे आ, कुछ फूल, कुछ कली, कुछ पत्ती का शेप दे दिया। फिर मैंने स्केच उठाया और इस तरीके से एक एनिमल शेप ड्रॉ किया। ये फेस शायद पांडा होता है, मतलब टेडी बियर होता है। एक हाथ में मोबाइल और एक हाथ में स्केच लेकर ड्रॉ तो नहीं कर सकती थी, तो मैंने इस तरीके से ड्रॉ किया। देख लीजिए, जूम करके दिखा रही हूँ। और बनाना काफ़ी इजी है, अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो आसानी से कीजिएगा। फिर मैंने यहाँ वाइट कलर का यूज़ कर रही हूँ, ये एक फेविक्रिल है। तो मैंने आइज़ छोड़ने की कोशिश की लेकिन मैं भूल गई और मैंने सिर्फ एक आइज़ छोड़ी, दो दूसरी फिर मुझे ड्रॉ करनी पड़ी इस तरह से स्केच से। तो जो बचा हुआ पोर्शन है वहाँ पर हम ब्लैक कलर यूज़ कर रहे हैं। ये भी फेविक्रिल है। तो कुछ इस तरीके से मैंने हाथ पर लेकर और कलर कर दिया ब्लैक कलर। अब यहाँ पर मैंने इसके फुट स्टेप्स बना दिए। तो जल्दी से बनने वाला डीआईवाई है और फ्री का भी है, वो तो आप देख ही रहे हैं। कलर्स तो रखे रहते हैं ना हम गार्डनर्स लोग जो भी डीआईवाई बनाते हैं। बचत करने की भी हद होती है। ब्रश में जितना ब्लैक कलर लगा हुआ था, बस उल्टी सीधी आड़ी टेढ़ी लाइनें मैंने इसके बैक पोर्शन पर कुछ इस तरीके से कर दी। ब्रश का सारा पेंट निपट गया, कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं आया।
हर किसी की आंखों में ना खुशी की एक चमक होना चाहिए, उसे खूबसूरती बढ़ जाती है। तो बस मैंने कुछ छोटे छोटे से डॉट स्केच की टिप पर रखकर वाइट कलर और बना दी इसकी आईज़ में और इसकी हो गई चमकती सी आंखें। अब आप इस पर चाहें तो पानी भरकर कटिंग को ग्रो कर सकते हैं और चाहें तो ऐसे ही डेकोर कर सकते हैं। मैंने किस तरीके से डेकोर किया आइए मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए मैंने इसकी कैप को खोल लेना है और मैंने मेन इसको ध्यान, इस जगह को ध्यान में रखते हुए ये बनाया था कि इस पर टांग देंगे, इसीलिए मैंने उस पर डोरी वगैरह नहीं बनाई, बांधी कि मुझे इसी पर लगाना था। तो इस तरीके से ये टिक चुका है। और पोर्टुलाका का पर्सलेन छोटी कटिंग से ग्रो होने वाले कुछ भी आप इस जगह पर लगाइए और प्लांट्स लगा दीजिए, बहुत आसानी से चलेंगे। वॉटरिंग आप कीजिए, जल्दी कलर नहीं जाएंगे, चले जाएंगे तो रीपेंट कर देंगे। तब तक एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।